इंसान को आगे बढ़ना है तो प्रकृती के साथ चलना होगा कहते हैं कि मानव समाज को ये बात अब जादा से जादा समझ में आती जा रही है लेकिन अगर प्रयासों की बात करें तो गिने चुने लोग ही इस ओर कारे रत हैं आज World Environment Day यानि विश्व पर्यावरण दिवस पर हम चर्चा करेंगे पांच ऐसे बिजनेस आइडियास की जो ना सिर्फ पर्यावरण के लिए अच्छे हैं बल्कि आपको भी एक बड़ा बिजनेसमेन बना सकती है पहला और्गैनिक स्टोर आज विश्व में स्वास्ति के प्रती जो जाग रुपता है वो पहले से कहीं जादा है प्रत्येक व्यक्ति किसी न किसी अस्तर पर अपने स्वास्ति के लिए प्रयास कर रहा है और ये ट्रेंड बढ़ता ही जा रहा है ऐसे में और्गनिक स्टोर खोल कर आप एक ऐसा बिजनेस शुरू कर सकते हैं जो ना कि बहुत प्रॉफिटेबल हो सकता है बलकि आने वाले समय में भी ग्रोध की अपार संभावनाई दिखाता है और्गनिक स्टोर के रूप में आपकी राना आइटम्स, स्किन केर प्रोड़क्ट्स, फूड आइटम्स इत्यादी के स्टोर खोल सकते हैं ये एन्वार्मेंट फ्रेंडली होने के साथ साथ इसमें मार्जिन भी अच्छा खासा होता है और साथ ही सरकार भी इसको बढ़ावा देती रहती है इसके लिए बस आपको कुछ एक्स्ट्रा नहीं करना, बस पर्मिट और लाइसेंस बनवाईए, फंड का इंतजाम कीजिए एक अच्छी लोकेशन जहां हायर इंकम क्लास और हायर मीडियम इंकम क्लास के लोग खरीदारी करने आ सके वो ढूंडिए और बस मैनेज करने के लिए कर्मचारी लगाईए और शुरू हो जाईए आप चाहे तो शुरू से ही ओनलाइन डेलिवरी की सुविधा देकर अपने बिजनेस को तेजी से ग्रो करवा सकते हैं दूसरा, रिसाइकलिंग बिजनेस आज विश्व में रोजाना लाखो टन वेस्ट जनरेट होता है और ये देता है आपको एक नई बिजनेस अपॉर्चुनिटी की जी हाँ, वेस्ट कई प्रकार का होता है और उससे न जाने कितने रिसाइकल बिजनेस पॉसिबल है सबसे पहले आपको चूस करना होगा कि आप कौन से वेस्ट को रिसाइकल करना चाहते हैं जैसे ही अलुमिनियम है, बैटरीज है, कपड़े है, पेपर है, कंस्ट्रक्शन वेस्ट है, प्लास्टिक्स है और इसके अलावा भी कई आप्शन्स है अलग-अलग वेस्ट के लिए अलग मशीने अलग मार्केट की ज़रुरत होती हैं, चुकि भारत में आप वेस्ट इखटा करने और उसको सेग्रिगेट के लिए लेबर सस्ते में पा सकते हैं, ये बिजनेस आपको काफी तरक्शी दिलबा सकता है तीसरा, Making Clothes from Plastic CPCB यानी Central Pollution Control Board की 2017 की रिपोर्ट के अनुसार भारत में रोज 22,940 टन प्लास्टिक वेस्ट जनरेट होता है अब इसमें से अधिकतर प्लास्टिक नौन बायो डिग्रिडेबल होता है, लेकिन बहुत सारा प्लास्टिक रिसाइकलेबल होता है जैसे प्लास्टिक बॉटल्स, इनको छिलने के बाद चिप्स में बदला जा सकता है जिसका यान बनाया जा सकता है, उसी यान को बुनके फैब्रिक बनाया जा सकता है इस विजनेस को शुरू कर आप काफी पैसा कमा सकते हैं चौथा, Eco-Friendly Toys बाजार में उपलब धदिकांश खिलोने प्लास्टिक से बने होते हैं, जिनमें टॉक्सिन्स होते हैं ये खिलोने गैर बायो डिग्रिडेबल हैं और जब उप्योग के बाद फेग दिये जाते हैं तो नुपसान पहुचाने की शमता रखते हैं आज कल कई पैरेंट्स अपने बच्चों को ऐसे खिलोने से दूर रखना चाते हैं जो उनकी सेहत और पर्यावरण पर विप्रीत असर डाल सकते हैं ऐसे में आप अगर लकडी, बांस और मिट्टी जैसी चीजों के खिलोने बनाते हैं तो पर्यावरण के साथ साथ ये आपके बिसनेस का भी पूरा खयाल रख सकते हैं शुरू करने से पहले बस आपको कुछ चीजें समझनी होगी जैसे बच्चों के खेलने के पैटर्ण, खिलोनों की दीम और कॉंसेप्ट इत्यादी ये किसी को बताने की आवशक्ता नहीं है कि इलेक्रोनिक चीजों का हमारे जीवन में कितना उप्योग होता है और जाहिर सी बात है कि उप्योग होता है तो चीजें खराब भी होती है और उन्हें बदल लिया जाता है पर आप चाहें तो इहीं खराब हुई चीजों को कमदाम या कबाड़े के भाव पर खरीद कर उन्हें किसी एक्सपर्ट की मदद से वापस रियूजेबल बना सकते हैं और मार्केट में रिटेलर्स को बेच सकते हैं या ओनलाइन भी बेच सकते हैं अगर आप इसमें पूरा डिस्क्लोजर ग्राहक को देते हैं कि कौन सी चीज इसमें काम नहीं कर रही है या कमजोर है और साथ ही अगर गैरेंटी दे सकते हैं तो आप अपने बिजनेस को आगे लेकर ही जाएंगे यह बिजनेस आइडियाज आप सिर्फ आज के मार्केट की नजर की जगा फ्यूचर मार्केट की नजर से देखेंगे तो आप पाएंगे कि यह एन्वार्मेंट फ्रेंडली बिजनेस आपको एक अलग मुकाम पर पहुचा सकते हैं और साथ ही आपको एक बहुत जिम्मेदा और नागरिक बना सकते हैं